Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ strawberry jam की बहुत ही इजी एंड क्विक रेसिपी। तो सिर्फ थ्री ingredients चाहिए हमें इसके लिए। हमें चाहिए स्ट्रॉबेरीज, शुगर एंड लेमन। तो मैंने एक कटोरी स्ट्रॉबेरी को काट लिया है और एक कटोरी ही हम चीनी लेंगे। जितनी हम स्ट्रॉबेरीज ले रहे हैं उतनी ही हम शुगर यूज़ करेंगे। और बस हमने इनको पैन में डालना है और गैस ऑन करके हमने इसको पकाना शुरू कर देना है। देखिए इसमें अब जैसे बॉइलिंग होनी स्टार्ट हो गई है तो ये जो सारी प्रोसेस है हमने सिम गैस पर बिल्कुल लो फ्लेम पर करेंगे। कड़छी चलाते जाइए ताकि ये नीचे से चिपकना ना शुरू हो जाए और विद इन फाइव मिनट्स हमारा ये जैम बन के रेडी होने वाला है। देखिए ये हल्का सा थिक हो गया है। जब ये थिक हो जाएगा तो हमने इसमें ब्लेंडर चला लेंगे। आप उसको पोटैटो मैशर से भी मैश कर सकते हैं अपने हाथों से, पर ये जैसे कि बहुत ही क्विक रेसिपी है तो अगर हमने जल्दी जल्दी बनाना है तो मैंने इसमें ये ब्लेंडर चला दिया। अब ये पूरी जो स्ट्रॉबेरीज है बिल्कुल अच्छे से मैश हो गई हैं। अब हमने इसको फिर से गैस पे रख देना है और ऐसे करछी चलाते रहना है और ताकि ये नीचे से लगे ना, जल ना जाए कहीं। और स्लोली स्लोली हमने इसको गैस पर बिल्कुल थिक होने तक पकाना है। देखिए ये हल्का हल्का सा थिक होने लगा तो इसमें मैंने एक नींबू का रस डाल दिया। ये एक प्रिजर्वेटिव का काम भी करता है कि आप एक महीने तक इस जैम को यूज़ कर सकते हैं। मैंने तो ये थोड़ा सा कम क्वांटिटी में ही बना रही हूँ मैं जैम। आप अगर ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो एक महीने तक आप आराम से इसको यूज़ कर सकते हैं। देखिए ये बिल्कुल ठीक हो गया इस तरह से। जैसे आप कुकिंग करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये कैसे, इसकी कंसिस्टेंसी कैसे हो रही है। हम जैम यूज़ करते हैं तो हमें पता चल जाएगा कि ये जैम की लुक इसकी आ गई है कि नहीं। तो इस तरह से देखिए ये बन गया बिल्कुल कंप्लीट हमारा जैम। बस अब हम इसको ठंडा कर लेंगे हल्का सा और जार में भर के फ्रिज में रख देंगे। और जब भी हमारा यूज़ करने का मन करेगा, खाने का मन करेगा तो हम ब्रेड पे लगा के खा सकते हैं। और कितनी हेल्दी एंड क्विक रेसिपी है कि घर में साफ़ सुथरी चीज़ों से बना हुआ जैम आप अपने बच्चों के लिए बना सकते हैं। देखिए कितना बढ़िया सा जैम बना है। Okay, bye bye.